नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Maa Ki Rasoi में। तो आज हम जो स्पेशल रेसिपी बनाने जा रहे हैं, ये पंजाब की फेमस रेसिपी है। तो इसको ज़्यादातर पंजाब में ही बनाया जाता है इस तरीके से। तो चलिए ये स्वादिष्ट सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक कटोरी सूजी लेंगे। तो सूजी आप बारीक या मोटी कोई सी भी ले सकते हैं जो आपके पास घर में है। और इसके बाद एक कटोरी ही हम यहाँ पर दूध लेंगे। तो दूध को सूजी के अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो दूध को मिक्स करने के बाद इसको ढक कर के रख देंगे। तब तक हम थोड़ी सी आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो गैस पर कढ़ाई को गर्म करने रखेंगे और इसमें एक चम्मच मैंने देसी घी डाला है। तो इस रेसिपी के अंदर देसी घी का ही इस्तेमाल किया जाता है, तभी ये ज़्यादा अच्छी बनती है। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स काट लिए। तो मैंने यहाँ पर काजू, किशमिश लिए। आप और कोई भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं तो वो डाल सकते हैं। तो इनको बिल्कुल लो फ्लेम पर भून लेंगे। तो किशमिश देखिए एकदम से फूल गई हैं। तो इसके बाद मैंने इसमें लंबा लंबा काट के सूखा नारियल डाला है। तो इसको थोड़े बड़े बड़े पीस में काट के डालेंगे। तो इस रेसिपी के अंदर अगर इस तरह काट के डालते हैं तो देखने में काफ़ी अच्छी लगती है रेसिपी। तो जो नारियल है वो बहुत ही जल्दी भुन जाता है, ज़्यादा देर नहीं भूनेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स को अब निकाल लेंगे और कढ़ाई को दोबारा से गैस पर रख देंगे। और अब इसके अंदर करीब मैंने तीन से चार चम्मच देसी घी डाला है। घी डालने के बाद जो हमने सूजी को दूध में भिगो करके रखा था उसको ले लेंगे और सूजी को इसके अंदर डाल देंगे और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। तो सूजी को लगातार चलाते हुए भूनते रहेंगे। तो इस तरीके से हम ये रेसिपी बनाते हैं। तो ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। जब आप इसको खाएंगे तो इसका जो स्वाद है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो इसको आप लगातार चलाते हुए भूनिएगा, छोड़िएगा मत चलाने से। जैसे जैसे आप इसको भूनते जाएंगे वैसे वैसे ही जो सूजी है वो बिखरती जाएगी और एकदम दानेदार होती जाएगी। तो आपको इसको भूनने में थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन जब आपकी रेसिपी बन जाएगी तो इसका जो रिज़ल्ट आएगा वो काफ़ी अच्छा आएगा। तो आपका मन खुश हो जाएगा खाने के बाद। तो आपको लगेगा नहीं कि हमने इसके लिए इतनी मेहनत की और रेसिपी हमारी ऐसी बनी। तो देखिए धीरे धीरे सूजी बिखरने लगी है और दानेदार होने लगी है। तो इसको दबाते हुए भूनेंगे जिससे कि जो दाने हैं वो बिखरते जाएं और सूजी को अच्छे से भूनेंगे। सूजी कच्ची नहीं रहनी चाहिए, अगर कच्ची रह जाएगी तो हमारी रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। तो इसको भूनने में करीब आपको बारह से पंद्रह मिनट का समय लग जाएगा। तो मुझे करीब आठ से दस मिनट हो गए हैं। तो सूजी है वो काफ़ी भुन चुकी है। अब इसको करीब चार से पाँच मिनट में और भूनूंगी। तो इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे, गैस की फ्लेम को तेज़ नहीं करेंगे।
तो देखिए, जो सूजी है एकदम बिखरने लगी है, दानेदार होने लगी है। तो इस तरीके से ये जो रेसिपी बनेगी वो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो देखिए एक एक दाना इसका बिखर गया है, अच्छे से भुन गई है। तो इसके बाद सूजी को हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे और कढ़ाई को दोबारा से गैस पर रख देंगे। तो जो कढ़ाई ली है मैंने, उसी कढ़ाई को ले लिया है जिसमें मैंने सूजी भूनी थी, वो अच्छे से साफ़ है। तो इसके बाद इसमें एक चम्मच देसी घी और डालेंगे। तो इसके अंदर घी काफ़ी अच्छी मात्रा में डाला जाता है, क्योंकि ये पंजाब की फ़ेमस रेसिपी है और पंजाब में दूध से बनी चीज़ें काफ़ी खाई जाती हैं। तो यहाँ पर हम एक कटोरी से थोड़ा सा कम चीनी लेंगे और चीनी को इसमें डाल देंगे। तो चीनी इसमें टोटल एक कटोरी ही पड़ेगी, जितना सूजी लेंगे उतनी ही चीनी पड़ेगी, लेकिन थोड़ी सी चीनी हम बाद में डालेंगे। अभी यहाँ पर इतनी ही चीनी डालेंगे और इसको लगातार चलाते हुए पका लेंगे जब तक कि चीनी मेल्ट नहीं हो जाती। तो देखिए चीनी जो है वो मेल्ट होने लगी है। तो घी डालने में आप लोग कंजूसी मत कीजिएगा, घी इसमें थोड़ा ज़्यादा ही डलता है, तभी हमारी जो रेसिपी बनेगी वो स्वादिष्ट बन करके तैयार होगी। तो जो चीनी है हमारी वो कैरमलाइज हो गई है। तो जितना अच्छा आपको कलर लाना है उतनी ही आप चीनी को कैरमलाइज कर लीजिएगा। तो अभी जो चीनी का कलर है वो काफ़ी अच्छा हो गया है और इससे ज़्यादा अगर हम पकाएंगे तो जो टेस्ट है वो कड़वा हो जाएगा। तो इसी स्टेज पर यहाँ पर मैंने एक कटोरी दूध डाल दिया है और दूध डालने के बाद लगातार चलाते रहेंगे और चीनी अच्छे से दूध के अंदर मेल्ट हो जाएगी। तो जब तक चीनी मेल्ट हो रही है तब तक हमें दूध को पकाना है। तो इस तरह से जो रेसिपी बनती है वो बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इसमें हल्का हल्का आपको टेस्ट मूंग दाल के हलवे का आएगा, लेकिन मूंग दाल का हलवा बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, उसके मुकाबले इसमें कम मेहनत लगती है। तो देखिए जो चीनी थी हमारी वो मेल्ट हो गई है, इसका कलर भी काफ़ी अच्छा आ गया है। तो इसके बाद इसमें हम जो सूजी का पेस्ट था उसको डालेंगे। तो पेस्ट हमने इसके अंदर डाल दिया है और लगातार चलाते हुए भूनते रहेंगे। तो इसको Makhandi Halwa बोला जाता है। तो जो नॉर्मल सूजी का हलवा बनाते हैं हम, उससे इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अलग होता है। तो मुझे सूजी का हलवा कम पसंद आता है, लेकिन मैंने इस तरीके से बनाया तो मुझे भी काफ़ी पसंद आया। तो देखिए धीरे धीरे हलवा भुनने लगा है और ये कढ़ाई को छोड़ने लगा है। तो इसके बाद यहाँ पर हम तीन से चार चम्मच चीनी और डालेंगे।
तभी हलवे के अंदर अच्छे से मिठास होगी। तो मैंने एक कटोरी से थोड़ा कम चीनी डाली थी पहले, और जब बाद में डालते हैं तो इसका जो कलर है वो थोड़ा और अच्छा हो जाता है। चीनी को मेल्ट कर लेंगे। जब हमारी चीनी मेल्ट हो जाएगी तो इसके बाद हम ऊपर से करीब दो चम्मच घी और डालेंगे। तो ऊपर से घी डालते हैं हम तो इसके अंदर देखने में काफ़ी घी घी लगने लगता है। तो इसमें मैंने करीब दो चम्मच घी डाल दिया है। तो मेरा जो घी था वो जमा हुआ है तो मैंने एक चम्मच भर करके डाल दिया है। और आप देखिएगा बाद में आपको ऐसे लगेगा कि इसमें आपने कितना सारा घी डाला है, लेकिन हलवे के अंदर घी तो अच्छी मात्रा में ही डाला जाता है, चाहे हम नॉर्मल तरीके से बनाएँ या इस तरीके से, तभी हलवे का टेस्ट अच्छा आता है। अगर हम घी नहीं डालेंगे तो हलवे का टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो देखिए अभी देख सकते हैं आप लोग इसमें ऐसे लग रहा है जैसे हमने कितना सारा घी डाला है, लेकिन इतना ज़्यादा घी भी नहीं डाला, जैसे नॉर्मल हलवे में डलता है उतना ही घी इसके अंदर लगा है। तो इसके बाद जो ड्राई फ्रूट्स हमने भून के रखे थे वो डाल देंगे और थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए बचा के रखेंगे। तो इस तरीके से ड्राई फ्रूट्स डालने से जो हलवा है हमारा देखने में वो बहुत ही अच्छा बनता है। तो यकीन मानिए ये देखने में ही अच्छा नहीं लग रहा, खाने में भी ये बहुत अच्छा बना था। तो मेरे घर में सभी को बहुत पसंद आया। तो नॉर्मल तरीके का हलवा तो आप जब चाहें बना सकते हैं, लेकिन एक बार इस तरीके से ये हलवा ज़रूर बना के देखिएगा। तो देखिए ये तले को छोड़ने लग गया, घी भी दिखने लगा है। तो इसको नीचे उतार लेंगे। तो देखिए हमारा Makhandi Halwa बन कर के तैयार है। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे फिर।